तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVELEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Instagram account का ऑल डेटा डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, कैसे अपने Instagram account की ऑल इन्फॉर्मेशन को डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। इस वीडियो में इसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप जानकारी आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों अगर आप Instagram डेटा डाउनलोडिंग के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में एंड तक बने रहें और वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक RMS LIVELEarning channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आप रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं, उसको प्रेस करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ऑल पर सेट ज़रूर कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स अब और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों Instagram का ऑल डेटा डाउनलोड करने के लिए आपको अपनी Instagram ऐप ओपन करके बॉटम राइट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है और इसके बाद अपने Instagram प्रोफाइल पेज के टॉप राइट कॉर्नर में आपको ये थ्री लाइंस पर क्लिक करना है, जिसके बाद Instagram account को कस्टमाइज करने के अलग-अलग ऑप्शंस की एक लिस्ट आपके सामने आएगी। तो गाइस इनमें आपको योर एक्टिविटी ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद अपनी Instagram एक्टिविटी को रिव्यू करने के अलग-अलग ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस इनमें आपको बॉटम साइड में डाउनलोड योर इन्फॉर्मेशन ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद ईमेल आईडी एंटर करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपनी कोई ईमेल आईडी एंटर करनी है और ईमेल एंटर करने के बाद रिक्वेस्ट डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद पासवर्ड एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपने Instagram account का पासवर्ड एंटर करना है और पासवर्ड एंटर करने के बाद टॉप राइट कॉर्नर में नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद Instagram आपके ऑल डेटा की एक फाइल क्रिएट करना स्टार्ट कर देगा। इस प्रोसेस में एक घंटे का टाइम लग सकता है, एक दिन का टाइम लग सकता है या फिर एक महीने तक का टाइम लग सकता है। ये आपके डेटा पर डिपेंड करता है। अगर आपका Instagram डेटा ज़्यादा नहीं है तो जल्दी ही आपके Instagram account के ऑल कंटेंट्स की एक फाइल क्रिएट हो जाएगी और अगर आपका Instagram डेटा बहुत ज़्यादा है तो इस प्रोसेस में मैक्सिमम थर्टी डेज तक का टाइम लग सकता है। आपका ऑल डेटा कलेक्ट करने के बाद Instagram आपकी ईमेल आईडी पर डाउनलोडेड डेटा को ऑटोमेटिकली सेंड कर देगा। फाइनली यहाँ पर आपको डन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको जीमेल ओपन करके Instagram की ईमेल चेक करनी है। अगर Instagram आपके ऑल डेटा की फाइल क्रिएट कर देगा तो इस तरह से Instagram आपको एक मेल सेंड करेगा। इसे आपको ओपन करना है और ईमेल ओपन करने के बाद इसमें आपको डाउनलोड इन्फॉर्मेशन ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपके फ़ोन के डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में Instagram का लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइस इसमें आपको अपने Instagram account का यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करना है और लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद अपने Instagram के ऑल डेटा को डाउनलोड करने का एक लिंक आपके सामने आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको डाउनलोड इन्फॉर्मेशन के इस लिंक पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके Instagram account का ऑल डेटा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही देर में सक्सेसफुली आपके Instagram का ऑल डेटा डाउनलोड हो जाएगा।
अब आप चाहें तो यहाँ पर ओपन ऑप्शन पर क्लिक करके अपने Instagram के ऑल डेटा को देख सकते हैं या फिर अपने फ़ोन के फाइल मैनेजर को ओपन करें और यहाँ पर डाउनलोड्स ऑप्शन पर आप जैसे क्लिक करेंगे इस तरह से Instagram डेटा की एक डाउनलोडेड जिप फाइल आपके सामने आ जाएगी। तो गाइज इसे आपको एक्सट्रैक्ट करना है। अगर आप किसी अदर फोल्डर या फिर न्यू फोल्डर में इस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो इस तरह से आपको लॉन्ग प्रेस करके इस जिप फाइल को सिलेक्ट करना है और बॉटम साइड में मूव ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपके फ़ोन के अलग अलग फोल्डर्स आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइज इनमें किसी भी फोल्डर को आप सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर इस तरह से एक न्यू फोल्डर क्रिएट करें और फोल्डर क्रिएट करने के बाद मूव टू हेयर ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए, जिसके बाद न्यू फोल्डर में आपके डाउनलोडेड डेटा की एक जिप फाइल मूव हो जाएगी। अब आपको अपने न्यू क्रिएटेड फोल्डर को ओपन करना है और फोल्डर के अंदर जिप फाइल पर लॉन्ग प्रेस करके उसे सिलेक्ट करना है और इसके बाद बॉटम राइट कॉर्नर में थ्री डॉट्स यानी कि मोर ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद कुछ अलग अलग ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइज इनमें आपको एक्सट्रैक्ट फाइल्स के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक पॉपअप ओपन होगा तो इसमें extract to parent folder option पर आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद जिप फाइल एक्सट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएगी और कुछ ही देर में जिप फाइल से एक फोल्डर एक्सट्रैक्ट होकर आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों इस फोल्डर पर क्लिक करके आपको इसे ओपन करना है और जैसे आप ओपन करेंगे इस तरह से आपके Instagram अकाउंट के अलग अलग डाउनलोडेड कंटेंट्स आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर मीडिया, कॉन्टैक्ट्स और डिवाइस इंफॉर्मेशन के साथ साथ अलग अलग डेटा का आप अलग अलग फोल्डर्स देख सकते हैं, जिन पर क्लिक करके आप उनसे रिलेटेड कंटेंट्स को देख सकते हैं। अगर आपको Instagram पर देखी गई पोस्ट की इंफॉर्मेशन को देखना है तो यहाँ पर एड्स एंड टॉपिक्स फोल्डर को आपको ओपन करना है और पोस्ट व्यूड फाइल पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद बॉटम साइड से एक पॉपअप ओपन होगा तो इसमें आपको क्रोम ब्राउजर को सिलेक्ट करना है और जैसे आप ब्राउजर सेलेक्ट करेंगे इस तरह से आपकी देखी गई पोस्ट की इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएंगी। इसी तरह से आप अपने Instagram अकाउंट पर शेयर की गई मीडिया को देख सकते हैं। यहाँ पर मीडिया ऑप्शन पर क्लिक करके आप अलग अलग कैटेगरी की मीडिया फाइल्स को देख सकते हैं। अदर ऑप्शन पर क्लिक करके आप Instagram पर शेयर की गई अपनी अलग अलग पोस्ट को देख सकते हैं। मैसेज ऑप्शन पर क्लिक करके अपने इनबॉक्स के मैसेजेस को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर अलग अलग यूज़र नेम के फोल्डर्स को आप देख सकते हैं, जिन पर क्लिक करके आप उनके मैसेजेस को देख सकते हैं। देखने का तरीका सेम है, आपको फाइल पर क्लिक करके क्रोम ब्राउज़र को सिलेक्ट करना है, जिसके बाद मैसेज आपके सामने आ जाएगा। अगर आप ब्राउज़र के थ्रू किसी भी एच टी एम एल फाइल को ओपन नहीं कर पा रहे हैं तो आप प्ले स्टोर से H T M L viewer file को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स अपने Instagram अकाउंट के ऑल डेटा की डाउनलोडेड फाइल को आप चेक कर सकते हैं। और Instagram का ऑल डेटा डाउनलोड कैसे करना है आई होप अब आप समझ गए होंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।